हम सभी जानते हैं कि इस जीवन के लिए वायु, जल और भोजन अत्यंत अनिवार्य हैं। इसके बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। लेकिन इस जीवन को सुविधायुक्त तरीके से सुचारू रूप से चलाने के लिए हमें और भी बहुत से यौगिकों या पदार्थों की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए अब जल को ही लें तो जल केवल जीवन के लिए या शरीर के लिए आवश्यक नहीं है। इसके अलावा नहाने, कपड़े धोने के लिए, साफ सफाई के लिए, खेतों की सिंचाई करने के लिए या फिर कपड़े और कागज उद्योगों में रॉ मटेरियल के लिए यह अत्यंत अनिवार्य है और उतना ही उपयोगी है। इसी तरह से हम बात करें यदि नमक की, जिसका उपयोग आप दैनिक जीवन में करते हैं। आप कितनी भी मेहनत से कितनी भी स्वादिष्ट सब्जी बनाएं, यदि उसमें नमक नहीं होगा तो सारा स्वाद धरा रह जाता है। इसी तरह से यदि आप पकौड़े बना रहे हैं या केक बना रहे हैं और उसमें यदि आप खाने का सोडा या फिर बेकिंग पाउडर न डालें तो आपका केक नरम और स्पंजी नहीं बनेगा। तो इस तरह से हम देखें कि हमारे दैनिक जीवन में हम बहुत से ऐसे पदार्थों का उपयोग करते हैं जिनकी आवश्यकता हमें होती है और इसकी जिसका उपयोग हमारे लिए अनिवार्य है। इसी तरह से आप देखें जो हमारे घर बने होते हैं उसमें हम बहुत सारे पदार्थों का उपयोग करते हैं। वहाँ पर हमें सीमेंट की आवश्यकता होती है, हम चूने का उपयोग करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग करते हैं, कांच का उपयोग करते हैं। ये सभी पदार्थ हमारे लिए जरूरी हैं। आप सभी पदार्थों का दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं। कभी आपने ये सोचा कि ये पदार्थ कहाँ से आते हैं, इनका निर्माण कैसे किया जाता है? तो चलिए आज के अध्याय में हम यही सब जानने वाले हैं। ये हमारे लिए जो आवश्यक पदार्थ हैं जिनका हम दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं, ये पदार्थ कहाँ से आते हैं, इन्हें कैसे बनाया जाता है तथा इनका और किन-किन जगह पर उपयोग होता है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जल से ही। आप सभी जानते हैं हमारी पृथ्वी का तीन चौथाई हिस्सा जल से आच्छादित है। यदि हम पृथ्वी की संरचना देखें तो आप देखेंगे कि इसमें तीन चौथाई भाग जल भरा हुआ है और ये पूरा जल समुद्रों के रूप में, झीलों के रूप में, नहरों के रूप में या फिर नदियों के रूप में विद्यमान है।
इन सारे जलों में हम देखें तो कहने के लिए तो हमारे पास बहुत अधिक मात्रा में जल है, लेकिन यदि हम इसमें पीने योग्य जल की बात करें, यदि हम मीठे जल की बात करें तो इसकी मात्रा बहुत ही कम, केवल शून्य दशमलव तीन प्रतिशत है। और यही कारण है कि आज हमारे पास जल संकट जैसी समस्या है, क्योंकि जो मीठा जल हमारे पास केवल पीने के लिए उपलब्ध है, उसमें भी मानव अपने क्रियाकलापों के द्वारा उसे प्रदूषित कर रहा है। इसीलिए इस जल को बचाना, इस जल को प्रदूषण से मुक्त करना हम सब का कर्तव्य है, क्योंकि हम जानते हैं कि चाहे जंतु हो अथवा पादप हो, जल सभी की जैविक प्रक्रियाओं के लिए अनिवार्य है। हमारे शरीर का 70% हिस्सा जल से बना हुआ है और जल की पर्याप्त मात्रा होने पर ही हमारे शरीर में होने वाली जो चयापचयी क्रियाएं होती हैं वो सुचारू रूप से चलती हैं। आपने देखा होगा कि कई बार जब डायरिया जैसी भी हो जाती है तो हमारे शरीर का बहुत अधिक जल शरीर से निकल जाता है, उस स्थिति में हम कितने कमज़ोर पड़ जाते हैं, कितने सुन्न हो जाते हैं। हमारे शरीर की जो चयापचय क्रियाएं हैं वो रुक जाती हैं और यदि बहुत ज़्यादा पानी की हानि हो जाती है तो व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। आइए अब जानते हैं जल के भौतिक गुण। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जल पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में, यानी कि ठोस, द्रव और गैस, तीनों रूप में हमें मिलता है। और सबसे बड़ी बात आप देखेंगे कि जितने भी पदार्थ होते हैं उनकी ठोस अवस्था में घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, लेकिन पानी के साथ ये अपवाद है। पानी में हम देखते हैं कि पानी की ठोस अवस्था यानी कि बर्फ का घनत्व शून्य दशमलव नौ ग्राम प्रति मिलीलीटर होता है, जबकि जल का घनत्व 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर 1 ग्राम प्रति मिलीलीटर होता है। और यही कारण है कि जो बर्फ है वो जल के ऊपर तैरती है। आपने देखा होगा जब आप शरबत बनाते हैं और उस पर आइस क्यूब डालते हैं तो वो ऊपर ही तैरती रहती है। इसी तरह से जो बड़े-बड़े ग्लेशियर होते हैं वो भी समुद्री जल में तैरते हैं। अब आइए देखते हैं जल के कुछ और गुण। ये तो हमने देखा कि जल का की जो ठोस अवस्था होती है उसका घनत्व अधिक होता है और ये जो गुण है वह जलीय जीवों के लिए वरदान होता है। कैसे? आप देख सकते हैं कि जो ठंडे प्रदेश होते हैं वहाँ पर क्योंकि पारा शून्य से नीचे चला जाता है, यानी कि जो तापमान होता है वह माइनस में हो जाता है। ऐसी स्थिति में जो झीलें होती हैं वो उसका जो ऊपरी परत होती है वह बर्फ के रूप में परिवर्तित हो जाती है, क्योंकि जो झील का जल है एक साथ बर्फ में परिवर्तित नहीं होता, वह ऊपर से ठंडा होना शुरू होता है, क्योंकि ऊपर की जो ऊष्मा है वो निकलकर बाहर जा आती है और जो ऊपरी सतह है वह बर्फ में परिवर्तित हो जाती है। लेकिन जैसे ही यह ऊपरी सतह बर्फ में परिवर्तित होती है, क्योंकि बर्फ ऊष्मा का कुचालक होता है, इसलिए अंदर बर्फ के नीचे का जो जल है उसकी ऊष्मा बाहर नहीं जा पाती या धीरे-धीरे जाती है। इसकी वजह से जो अंदर का जल है वह धीरे-धीरे ठंडा होता है और यही वजह है कि जल, बर्फ की परत के नीचे जो जल होता है वहाँ पर जो जलीय जीव रहते हैं वह सुरक्षित रहते हैं और इस तरह से अपने जीवन की रक्षा कर पाते हैं। तो इस तरह से हम देखें जल का यह जो गुण है वह जलीय जीवों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। इसके बाद हम देखें कि समुद्रों, झीलों और नदियों में उपस्थित जल के अलावा हमारे वायुमंडल में या हम कहें वायु में भी जल की बहुत अधिक मात्रा हमेशा उपस्थित रहती है। अलग-अलग मौसम में इसकी मात्रा अलग-अलग होती है, जो कि वायु में नमी के रूप में उपस्थित रहती हैं। हम देखते हैं कि जो गर्मी के दिन होते हैं उस समय नमी की मात्रा कम होती है, जबकि बारिश के दिनों में वायु में नमी की मात्रा ज़्यादा होती है। इसके अलावा जो जल का सबसे बड़ा गुण है वह है इसका विलायक प्रवृत्ति। जल एक ऐसा द्रव है जिसमें अधिकांश पदार्थ विलय हो जाते हैं और इसीलिए इसे सार्वत्रिक विलायक कहा जाता है। अब चूंकि जल एक सार्वत्रिक विलायक है जिसमें अधिकांश अम्ल, क्षार या लवण आसानी से घुल जाते हैं, यही वजह है कि जो प्राकृतिक जल हैं यानी कि नदी, झीलों या समुद्र में उपस्थित जल हैं उसमें लवण की मात्रा घुली हुई होती है और इसीलिए अलग-अलग स्थानों पर उपस्थित जल में अलग-अलग मात्रा में लवण पाए जाते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि समुद्र के जल में चूंकि लवण की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसीलिए यह खारा होता है और पीने योग्य नहीं होता। जबकि जो नदियां होती हैं उनमें लवण की मात्रा कम होती है या जो मीठे पानी की झीलें होती हैं उनमें लवण की मात्रा कम होती है और इसीलिए इन्हें पीने योग्य माना जाता है, इन्हें मीठा जल कहा जाता है। अब चूंकि जल में विभिन्न मात्रा में लवण उपस्थित होते हैं और इसी के आधार पर हम जल को दो प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं। एक होता है मृदु जल या सॉफ्ट वाटर और दूसरा होता है कठोर जल या हार्ड वाटर। अब ये मृदु जल और कठोर जल के क्या गुण होते हैं? आपने देखा होगा कि कई बार जब हम जो टेप वाटर होता है उसका उपयोग करते हैं और उसमें हम अपने कपड़े धोते हैं तो ये बड़ी आसानी से साबुन के साथ झाग देते हैं और अधिक मात्रा में झाग देते हैं, और चूँकि झाग बनती है इसलिए हमारे कपड़े साफ हो जाते हैं। दूसरी ओर कई बार आपने देखा होगा कि यदि हम सीधे बोर का पानी उपयोग करते हैं, कई बार कुएं का पानी उपयोग करते हैं, तो वहाँ पर जब हम इस पर कपड़े धोते समय साबुन लगाते हैं तो झाग ही उत्पन्न नहीं होता या बहुत ही कम मात्रा में झाग उत्पन्न होता है। और चूंकि झाग उत्पन्न नहीं होता, इसकी वजह से जो हमारी साबुन है वह घुलती चली जाती है और हमारे कपड़े भी साफ नहीं होते। तो ऐसा जल जो कि सामान्य रूप से साबुन के साथ अधिक मात्रा में और जल्दी झाग उत्पन्न करता है, उसे हम मृदु जल कहते हैं। और दूसरी ओर ऐसा जल जो कि साबुन के साथ बहुत कम मात्रा में और धीरे झाग उत्पन्न करते हैं, उन्हें हम कठोर जल या हॉट वाटर कहते हैं। तो इस तरह से जल दो प्रकार का होता है। आइए अब जानते हैं कि मृदु जल या फिर कठोर जल, इनकी कठोरता के पीछे कारण क्या होता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो मृदु जल होते हैं और कठोर जल होते हैं, इनमें लवण उपस्थित होते हैं। मृदु जल में हमेशा सोडियम के लवण उपस्थित होते हैं और इसी वजह से ये सम, साबुन के साथ आसानी से झाग देते हैं और ये जिससे हमारे कपड़े साफ हो जाते हैं। जबकि जो कठोर जल होते हैं उनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के या तो हाइड्रोजन कार्बोनेट उपस्थित होते हैं या फिर इनके सल्फेट उपस्थित होते हैं या फिर इनके क्लोराइड उपस्थित होते हैं। यदि इनके ये लवण जल में उपस्थित होते हैं तो इनकी उपस्थिति की वजह से जल कठोर हो जाता है और साबुन के साथ झाग नहीं देता। ऐसा क्यों होता है ये हम जानते हैं। हम जानते हैं कि जो साबुन होते हैं वो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए हम एक साबुन ले रहे हैं जिसका उदाहरण है और जिसका नाम है सोडियम स्टीयरेट और इसका सूत्र होता है C seventeen S thirty five C O O N A, यानी कि यह सत्रह कार्बन वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल का एक लवण है, एक सोडियम लवण है और इसे इसका नाम है सोडियम स्टीयरेट।
यह साबुन जब कठोर जल के साथ क्रिया करता है या इस साबुन का उपयोग जब हम कठोर जल के साथ करते हैं तो हमने जैसा कि बताया कठोर जल में मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के सल्फेट हो सकते हैं, क्लोराइड हो सकते हैं या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट हो सकते हैं। तो ये जो कठोर जल में उपस्थित मैग्नीशियम या कैल्शियम आयन होते हैं, ये साबुन के सोडियम आयन को रिप्लेस कर देते हैं, सोडियम आयन को हटा देते हैं और स्वयं इसका स्थान ले लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैग्नीशियम या आयन यदि जल में उपस्थित है और वह सोडियम स्टीयरेट साबुन के साथ क्रिया करेगा तो यहाँ पर सोडियम अलग हो जाएगा, जबकि जो मैग्नीशियम आयन है वह स्टीयरेट आयन के साथ क्रिया करके कंपाउंड बना लेगा। इस तरह से जब हम साबुन को कठोर जल में घोलेंगे तो कठोर जल में उपस्थित जो मैग्नीशियम अथवा कैल्शियम आयन होंगे वो इस साबुन में उपस्थित सोडियम आयन को रिप्लेस कर देंगे और स्वयं उसका स्थान ले लेंगे। उदाहरण के लिए जब हम मैग्नीशियम सल्फेट युक्त कठोर जल में साबुन को घोलते हैं तो इसमें से मैग्नीशियम आयन सोडियम आयन को रिप्लेस कर देते हैं और इस तरह से यहाँ पर सोडियम स्टीयरेट के स्थान पर मैग्नीशियम स्टीयरेट बनता है, जो कि एक अवक्षेप होता है, ठोस पदार्थ होता है और इस तरह से यह अवक्षेप के रूप में निकलता है और जो हमारी साबुन है वह इस तरह से अवक्षेप के रूप में घुलती हुई चली जाती है। और तब तक यह क्रिया होती रहेगी जब तक कि कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन उपस्थित रहेंगे और इस तरह से हमारी साबुन घुलती चली जाएगी, अवक्षेप बनते चले जाएंगे। और चूंकि यहाँ पर मुक्त स्टीयरेट आयन नहीं मिल रहे हैं इसलिए मिसेल निर्माण की क्रिया नहीं हो पाएगी और झाग उत्पन्न नहीं होगा। और चूंकि मिसेल की निर्माण की क्रिया नहीं हो पाएगी इसलिए जो हमारे साबुन की या के द्वारा जो कपड़ों के स्वच्छ करण की क्रिया होगी, साफ करने की क्रिया होगी, वह भी नहीं हो पाती। और इसीलिए जो कठोर जल होते हैं वो जो ये अवक्षेप बनेगा वह हमारे कपड़ों के ऊपर बैठता चला जाता है और हमारे जो कपड़े हैं वह साफ होने की जगह मलिन दिखाई देते हैं। तो इस तरह से यदि कठोर जल होते हैं तो वहाँ पर हमारे कपड़ों की सफाई की या स्वच्छता की क्रिया नहीं हो पाती। इसके अलावा भी बहुत से जगह पर जहाँ पर जो भाप इंजन के बॉयलर्स वगैरह होते हैं वहाँ पर भी यदि हम कठोर जल का उपयोग करें तो वहाँ पर इनकी जो ये अवक्षेप बनता है वह इकट्ठा होता जाता है और वह जो इंजन है उसकी क्रियाकलाप में बाधा उत्पन्न करता है। तो ये जो हार्डनेस, जो पानी की कठोरता है वह हमारे लिए नुकसानदेह होती है।
तो जो पानी की कठोरता है इसे दूर करने की आवश्यकता होती है और दूर करने के लिए हमें ये जानना जरूरी है कि पानी में जो लवण विलेय हैं जिनकी वजह से पानी की कठोरता हो रही है वह कौन-कौन से हैं। अब इसी के आधार पर पानी की जो कठोरता है उसको भी हम दो वर्गों में बांट सकते हैं। एक होती है अस्थायी कठोरता और दूसरी होती है स्थायी कठोरता। जैसे कि मैंने पहले बताया, पानी की कठोरता या तो कैल्शियम अथवा मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेटों की वजह से हो सकती है या फिर सल्फेटों और क्लोराइडों की वजह से हो सकती है। यदि पानी में केवल कैल्शियम या मैग्नीशियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट उपस्थित होते हैं तो ऐसा जल या ऐसी अवस्थ जो कठोरता है वह अस्थायी कठोरता कहलाती है। क्योंकि अस्थायी इसलिए कि इसको बहुत ही सरल विधि के द्वारा हम बड़ी आसानी से दूर कर सकते हैं। अस्थायी कठोरता में हम देखेंगे कि यदि इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट उपस्थित होते हैं तो ऐसे जल को जब हम उबालते हैं, बॉयल करते हैं, तो इसमें उपस्थित जो बाइकार्बोनेट होते हैं जो कि जल में विलय अवस्था में है, घुलित अवस्था में होते हैं, और इसीलिए जब हम इनको बॉयल करते हैं तो यह टूट जाते हैं और कैल्शियम कार्बोनेट बनाते हैं, जल बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है। और इस तरह से यह जो कैल्शियम कार्बोनेट बना जो कि चूना है, यह क्योंकि अब ठोस अवस्था में आ गया है और इसलिए इसे हम आसानी से छानकर पानी से पृथक कर देते हैं और जो शेष पानी जो होता है, जो छनित पानी होता है, वह मृदु हो जाता है। तो इस तरह से इस अवस्थ जो इस कठोरता को हम अस्थायी कठोरता कहेंगे, क्योंकि इसको हम पानी को गर्म करके उबाल करके भी दूर कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप घर में बोर वाटर को बॉयल करते हैं या कभी तालाब के पानी को आप बॉयल करते हैं तो वहाँ पर नीचे में एक सफ़ेद परत सी पपड़ी जम जाती है, यह वही कैल्शियम कार्बोनेट होती है। तो क्योंकि यह नीचे एकत्रित हो जाती है इसलिए हम ऊपर के पानी को छानकर मृदु के जल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि केवल हाइड्रोजन कार्बोनेट उपस्थित है पानी में, तो इसमें हम चूने का पानी डालकर भी इसे आसानी से दूर कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए हमारे जल में कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट उपस्थित है और जब हम इसमें चूने का पानी, जिसका सूत्र होता है C A O H whole twice यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जब हम इसमें चूने का पानी डालते हैं तो इनकी आपस में क्रिया होती है और पुनः कैल्शियम कार्बोनेट तथा जल बन जाते हैं। क्योंकि यह कैल्शियम कार्बोनेट अविलेय होते हैं, सॉलिड अवस्था में होते हैं, इसलिए ये आसानी से छानकर पृथक किए जा सकते हैं। और इस तरह से हम जल में उपस्थित हाइड्रोजन कार्बोनेटों की वजह से जो अस्थायी कठोरता है उसे केवल पानी को उबालकर या फिर उसमें चूने का पानी मिलाकर और आसानी से पानी को मृदु कर सकते हैं। लेकिन दूसरी ओर यदि पानी में कैल्शियम या मैग्नीशियम के सल्फेट या क्लोराइड उपस्थित होते हैं तो पानी स्थायी रूप से कठोर हो जाता है और इन्हें केवल पानी को उबालकर या इसमें चूने का पानी मिलाकर दूर नहीं किया जा सकता और इसके लिए बहुत सी नई विधियों का उपयोग किया जाता है। आजकल जो विशेष विधियां उपयोग में लाई जा रही हैं उसमें से मुख्य रूप से होती हैं विपरीत परासरण की क्रिया या जिसे हम कहते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस या जिसे संक्षेप में आरओ कहा जाता है, और दूसरी होती है आयन विनिमय रेजिन विधि। तो आइए जानते हैं इस विधि के द्वारा कठोर जल को या जल की स्थायी कठोरता को किस प्रकार से दूर करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं विपरीत परासरण विधि। विपरीत परासरण विधि या आरओ टेक्निक, आपने देखा होगा कि बहुत सारे घरों में या आपके घरों में जल को फिल्टर करने के लिए आरओ प्लांट लगा होता है, आरओ मशीन लगी होती है। तो ये जो आरओ है वो वही है रिवर्स ऑस्मोसिस, यानी कि जो एक परासरण की क्रिया होती है उसे विपरीत रूप से करना। तो इसके पहले यहाँ पर रिवर्स ऑस्मोसिस में किस तरह से पानी का मृदुकरण किया जाता है उसके लिए पहले हमें जानना जरूरी है कि परासरण की क्रिया होती क्या है। परासरण की क्रिया में यदि हम दो विलयनों को एक दूसरे से एक अर्ध पारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक कर दें और इन विलयनों में एक तनु हो और एक सांद्र हो, तो ऐसे विलयन को जब हम अर्ध पारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक कर देते हैं तो इसमें से जो तनु विलयन होता है उसमें से विलायक के कण निकलकर सांद्र विलयन की तरफ जाने लगते हैं। यह स्वतः होने वाली प्रक्रिया है और तब तक जाते रहते हैं। इस, इस क्रिया को हम कहते हैं परासरण की क्रिया। और हम ये भी बता दें कि जो ये अर्ध पारगम्य झिल्ली होती है उसकी विशेषता होती है कि यह केवल विलायक के अणुओं को ही अपने में से होकर प्रवाहित होने देती है या अपने में से होकर जाने देती है। तो इस विधि को हम कहते हैं परासरण की क्रिया। ये हमारे पौधों में भी देखने को मिलती है और बहुत सारी जो क्रियाएं होती हैं उसमें यह परासरण की क्रिया होती है।
यदि इस परासरण की क्रिया में यदि हम अब जो सांद्र विलयन वाला भाग है उसमें ऊपर से दबाव डालें तो ये जो परासरण की क्रिया है जिसमें से कि तनु विलयन में से जो विलायक के अणु हैं वह सांद्र विलयन की ओर आ रहे हैं, तो इनका आना रुक जाता है। और यदि हम दबाव की मात्रा, प्रेशर को और इतना अधिक बढ़ा दें तो अब जो अणु है, विलायक के अणु हैं, वह सांद्र विलयन में से तनु विलयन की तरफ जाने लगते हैं, यानी कि जो परासरण की क्रिया हो रही थी उसकी उल्टी दिशा में इनका प्रवाह होने लगता है। और इस क्रिया को हम कहते हैं विपरीत परासरण, रिवर्स ऑस्मोसिस। और इसी प्रक्रिया का उपयोग हम आरओ सिस्टम में करते हैं, जिसके द्वारा हम कठोर जल को मृदु करते हैं। इस प्रक्रिया में क्या किया जाता है, यहाँ पर हम एक शुद्ध, एक तरफ शुद्ध जल लेते हैं और दूसरी तरफ हम कठोर जल लेते हैं जिसमें कि लवण की मात्रा अधिक होती है। निश्चित रूप से जो शुद्ध जल है या जो जिसमें लवण की मात्रा कम है, उस जल में से विलायक के अणु निकलकर सांद्र विलयन की तरफ जाने लगेंगे। लेकिन हम यहाँ पर क्या करते हैं कि जो सांद्र विलयन है यानी कि लवण युक्त विलयन है, उसमें इतना अधिक प्रेशर लगाया जाता है कि सांद्र विलयन में से जो जल के अणु हैं, क्योंकि विलायक के अणु ही गमन करेंगे, तो जितने जल के अणु हैं वह निकलकर तनु विलयन या शुद्ध जल की तरफ आने लगते हैं और उसमें जो विलय विलयित अवस्था में लवण होते हैं वह उसी स्थान पर रह जाते हैं। और इस तरह से हम देखते हैं कि जो कठोर जल है, अधिक लवण युक्त जल है, उसमें से नमक या लवण की मात्रा वहीं रह जाती है और जल सभी निकलकर, सारे जल के अणु निकलकर शुद्ध जल की तरफ आने लगते हैं। और इस विधि का उपयोग करके हम अपने कठोर जल को मृदु बना लेते हैं। और यही क्रिया जो है वह हमारे आरओ सिस्टम में होती है, जिसके द्वारा हम कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित करते हैं। लेकिन ये जो आरओ सिस्टम है इसमें एक कमी ये है कि इससे बहुत अधिक पानी जो है उस वह व्यर्थ भी हो जाता है। और साथ ही साथ हम ये कहें कि जो पीने योग्य पानी है वह भी अति शुद्ध नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे शरीर में भी हमें कुछ लवणों की आवश्यकता होती है, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम की मात्रा हमारे शरीर में होनी चाहिए। इसलिए जो पानी है उसमें ऐसा हमें जल यूज़ करना चाहिए जिसमें कुछ मात्रा में लवण अवश्य उपस्थित हो।
तो इस तरह से आरओ सिस्टम के द्वारा पानी का शुद्धिकरण किया जाता है। दूसरी विधि है आयन विनिमय रेजन विधि। इसमें हम एक विशेष प्रकार के रेजिन कंपाउंड या पॉलीमर्स का उपयोग करते हैं। ये जो रेजिन है यह प्राकृतिक द्वारा भी मिलते हैं या फिर इन्हें आवश्यकता अनुसार या जिस प्रकार के हमें संरचना की या छिद्रों की आवश्यकता होती है उस प्रकार के आर्टिफिशियल या कृत्रिम रूप से पॉलीमर्स तैयार किए जाते हैं। ये पॉलीमर्स इनमें विशेष प्रकार की संरचना या छिद्र होते हैं जिससे ये आयनों को अपने में बांधे रख सकते हैं। तो यहाँ पर विशेष प्रकार के रेजिन उपयोग में लाए जाते हैं। आजकल जो जल के शुद्धिकरण के लिए विशेष रूप से पॉलीस्टाइरीन सल्फोनेट रेजिन का उपयोग किया जाता है। इसमें सोडियम के आयन बंधे हुए होते हैं, काफी अधिक मात्रा में इनको सोडियम आयनों से रिच कर दिया जाता है। और जब इन रेजिन में से कठोर जल, जिसमें कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन उपस्थित होते हैं, जब इन्हें इस रेजिन में से गुजारा जाता है तो इस रेजिन में उपस्थित जो सोडियम आयन है वह कठोर जल में आ जाते हैं और कठोर जल में उपस्थित जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन हैं वह निकलकर रेजिन में चले जाते हैं। यानी कि यहाँ पर कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों का एक्सचेंज होता है सोडियम आयनों के द्वारा, और इस तरह से कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों के निकल जाने की वजह से और सोडियम आयनों के आ जाने की वजह से जो हमारा कठोर जल है वह मृदु हो जाता है। इस तरह से कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित कर लिया जाता है। जब इस तरह से काफ़ी लंबे समय तक एक रेजिन का उपयोग होता है तो धीरे-धीरे इनमें की सोडियम की मात्रा, सोडियम आयनों की मात्रा बिल्कुल समाप्त हो जाती है और इनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन भर जाते हैं। ऐसी स्थिति में इनको फिर से रिचार्ज किया जाता है, इनको सोडियम कंपाउंड्स के विलयन में डुबाकर रखा जाता है, जिससे ये पुनः सोडियम आयनों से पूरित हो जाते हैं, सोडियम आयनों से रिच हो जाते हैं, जिससे इनका पुनः उपयोग हम कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित करने के लिए करते हैं। तो इस तरह से ये कठोर जल के मृदुकरण की आधुनिक विधियां हैं जिनका उपयोग हम जल के मृदुकरण के लिए करते हैं। कठोर जल के मृदुकरण की विधि को जान लेने के बाद आइए अब हम जानते हैं पीने योग्य जल के गुण। पीने योग्य जल यानी कि स्वच्छ जल, स्वच्छ जल हमेशा रंगहीन, गंधहीन होता है तथा इसमें कुछ उपयुक्त मात्रा में लवण उपस्थित होने चाहिए। हमें पीने के लिए एकदम डिस्टिल्ड वाटर का उपयोग भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो अशुद्ध जल होते हैं उनमें लवण की मात्रा नहीं होती है, क्योंकि हमारे शरीर के लिए भी कुछ लवण आवश्यक होते हैं और इसीलिए हमें एक उचित मात्रा में लवण युक्त जल का उपयोग करना चाहिए। जल रोगाणु रहित भी होना चाहिए। इसमें रोगाणु उत्पन्न करने वाले या रोग उत्पन्न करने वाले कारक नहीं होने चाहिए। और इसी वजह से कई बार आपने देखा होगा कि जो जल सप्लाई संयंत्र होते हैं या बड़े-बड़े जो पानी के टंकियां होती हैं उनमें समय-समय पर क्लोरीन की गोलियां या फिर फिटकरी, ब्लीचिंग पाउडर या फिर लाल दवा यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट उसमें डाला जाता है और जल का शुद्धिकरण किया जाता है, क्योंकि यदि जल शुद्ध नहीं होगा तो वो विभिन्न प्रकार के रोगों का कारक होता है। इसलिए हमेशा शुद्ध जल का उपयोग ही करना चाहिए। इसके बाद हम देखें जल के उपयोग। आप दैनिक जीवन में तो जल का उपयोग करते ही हैं, यानी कि जितने भी दैनिक कार्य हैं उनमें हम जल का उपयोग करते ही हैं। इसके अलावा सबसे बड़ा जल का उपयोग है जो कृषि कार्य है उसमें सिंचाई के रूप में जो हम जल का उपयोग करते हैं। इसके अलावा हम देखें कि जो विभिन्न उद्योग हैं, बहुत सारे उद्योग हैं, जैसे वस्त्र उद्योग हुआ या कागज उद्योग हुआ या अन्य बहुत सारे उद्योग हैं, वहाँ पर जल एक रॉ मटेरियल के रूप में उपयोग किया जाता है। क्योंकि जल की विशिष्ट ऊष्मा बहुत अधिक होती है, इसकी वजह से इसका उपयोग भाप इंजन के बॉयलर्स में भी किया जाता है। इसके अलावा जल का उपयोग हमने देखा जो वाटर कूलर हैं उनमें ठंडी हवा प्राप्त करने के लिए भी हम उनका उपयोग करते हैं। तो जल बहुत ही उपयोगी द्रव है, इसीलिए हमारी जिम्मेदारी भी बनती है कि हम जल को हमेशा स्वच्छ और प्रदूषण रहित रखें। हमने देखा होगा कि आज बड़ी समस्या है जल के प्रदूषण की। जब भी शुद्ध जल में विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ मिल जाते हैं या उनमें रोगाणु उत्पन्न हो जाते हैं तो ऐसा जल प्रदूषित हो जाता है, वह पीने या दैनिक जीवन में उपयोग के हेतु नहीं रह पाता है। और ऐसी स्थिति में हमारा कर्तव्य होता है कि ऐसे जल को प्रदूषित होने से बचाएं। हम स्वयं अपने स्तर पर यह कार्य कर सकते हैं तथा सामूहिक रूप से भी यह कार्य कर सकते हैं। जल को प्रदूषित होने से बचाने के लिए बहुत से उपाय किए जा सकते हैं, क्योंकि जो ज़्यादातर जल प्रदूषित होते हैं वो उद्योगों से निकलने वाले अपशिष्ट जल की वजह से होते हैं। तो जितने भी उद्योग हैं उनमें जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं उनको सीधे वाहित जल यानी कि नदी या नालों में प्रवाहित करने से पहले उन्हें ट्रीटमेंट कक्ष में ले जाना चाहिए। उन्हें ट्रीटमेंट करना जरूरी होता है ताकि जितने भी अपशिष्ट पदार्थ हैं वो अलग हो जाए और जो छनित जल है वही इन प्रवाहित जल नदी या नालों में मिलाया जाए। इसके अलावा जो घरेलू उपयोग हैं या फिर बड़े-बड़े होटल्स हैं, बड़े-बड़े भवन होते हैं जहां पर बहुत अधिक मात्रा में साबुन, डिटर्जेंट्स का उपयोग होता है या उनसे निकलने वाले जो अपशिष्ट जल हैं उनको भी ट्रीटमेंट करने के पश्चात ही हमें नदी या नालों में प्रवाहित करना चाहिए। इसके अलावा कृषि कार्य में कृषि कार्य में हमने देखा है कि बहुत अधिक मात्रा में कीटनाशकों का छिड़काव किया जाता है। ये कीटनाशक भी जब इनमें बहुत अधिक मात्रा में जब पानी डाला जाता है तो यह निकलकर ये वाहित जल के साथ नदी या नालों में प्रवाहित हो जाते हैं और वहाँ पर जाकर ये जल को प्रदूषित करते हैं। तो इसलिए जो कीटनाशक हैं उनका भी बहुत कम मात्रा में, सीमित मात्रा में या नियंत्रित मात्रा में ही उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा जितने भी मानवीय क्रियाकलाप हैं, जैसे कि बहुत सारे हमने देखा होगा कि जो हमारी परंपरा है, बहुत सारे जो मंदिर हैं उसमें से निकलने वाले जो पदार्थ हैं उनको हम विसर्जन करते हैं, सीधे तालाबों या नदियों में डालते हैं, या फिर जो प्लास्टर ऑफ पेरिस की बनी मूर्तियां होती हैं वो बड़ी मात्रा में नदियों में प्रवाहित की जाती हैं और ये जाकर उस जल को प्रदूषित करते हैं। और यही कारण है कि अब इस प्रकार की सामग्री का जल में विसर्जन पर रोक लगाई जा रही है और ज़्यादातर हमें प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियों की जगह पर मिट्टी की मूर्तियों का इस्तेमाल करने के लिए कहा जाता है और यह हो भी रहा है क्योंकि हमारा यह कर्तव्य है। तो हम जैसे कि मैंने बताया कि हमारे उपयोग हेतु जल तो हमारी पृथ्वी में बहुत अधिक मात्रा में, पूरी पृथ्वी का तीन चौथाई हिस्सा जल से आच्छादित है, लेकिन उपयोग होने वाला या पीने योग्य जो जल है उसकी मात्रा बहुत ही कम है। इसलिए जो मात्रा हमारे पास उपलब्ध है उसको संरक्षित करना, प्रदूषित रहित करना, सुरक्षित रखना हम सबका कर्तव्य है। आइए अब जानते हैं एक दूसरे महत्वपूर्ण कंपाउंड के बारे में, और यह है साधारण नमक, जिसका उपयोग हम प्रतिदिन अपने भोजन में करते हैं। साधारण नमक हमारे भोजन का अभिन्न अंग है। इसके बिना हमारा, हमारे भोजन का स्वाद उत्पन्न नहीं होता।
ये जो साधारण नमक है सोडियम क्लोराइड, इसकी अधिकांश मात्रा समुद्री जल से प्राप्त की जाती है, क्योंकि समुद्री जल में लगभग 30 से 35 प्रतिशत सोडियम क्लोराइड पाया जाता है। तो जो साधारण नमक है उसका रासायनिक सूत्र है NaCl और जिसे हम कहते हैं सोडियम क्लोराइड। यह सोडियम क्लोराइड हम समुद्री जल से प्राप्त करते हैं। समुद्री जल में सोडियम क्लोराइड के अलावा अन्य भी आ, आ, साल्ट या लवण उपस्थित होते हैं, जैसे कि सोडियम ब्रोमाइड है, सोडियम आयोडाइड है, सोडियम सल्फेट है आदि लवण भी उपस्थित रहते हैं। लेकिन उसमें से हम विशेष शुद्धिकरण विधि के द्वारा सोडियम क्लोराइड को प्राप्त करते हैं। समुद्री जल से सोडियम क्लोराइड यानी कि साधारण नमक के पृथक्करण की विधि को समझने के लिए हम यहाँ पर देखेंगे कि जो जहाँ पर समुद्र है, समुद्र के किनारे में, समुद्र के किनारे में बड़े-बड़े उथले हुए गड्ढे बना लिए जाते हैं और समुद्र के किनारे के जल को इन उथले हुए गड्ढों में भर दिया जाता है और इन्हें ऐसे ही खुला छोड़ दिया जाता है, जिससे इनका धीरे-धीरे जो जल है उसका वाष्पीकरण होता रहता है। कुछ दिनों के पश्चात जब पूरा जल वाष्पीकृत हो जाता है तो नीचे ठोस अवस्था में हमें नमक प्राप्त हो जाते हैं। लेकिन यह जो नमक है उसमें अधिकांश मात्रा सोडियम क्लोराइड की होती है, लेकिन इसमें अन्य लवण भी उपस्थित होते हैं, साथ ही साथ इसमें रेत की मात्रा भी होती है। और चूंकि यह समुद्र से निकाला गया है इसलिए इसमें कुछ सूक्ष्म जीव भी उपस्थित हो सकते हैं। इसलिए इस नमक को अब शुद्धिकरण संयंत्र में, कारखानों में लाया जाता है, जहां पर इनका शुद्धिकरण किया जाता है। इनका शुद्धिकरण करने के लिए ये जो नमक है उसे बड़े-बड़े हौज में डालकर पानी में पुनः पानी डालकर उसे का विलयन बना लिया जाता है और इस विलयन बना लेने के पश्चात अब इसमें HCl अम्ल की मात्रा या HCl gas को प्रवाहित किया जाता है और जिसकी वजह से ये जो नमक है जो घुलित अवस्था में होता है, कॉमन आयन इफेक्ट की विधि के द्वारा या उस प्रोसेस से पुनः सोडियम क्लोराइड के रूप में क्रिस्टलीकृत हो जाता है। तो इस अवस्था में अब ये जो रिक्रिस्टलाइजेशन हुआ है, जो सोडियम क्लोराइड के क्रिस्टल्स प्राप्त हुए हैं उनको पृथक कर लिया जाता है और ये जो सोडियम क्लोराइड के क्रिस्टल्स हैं अब ये शुद्ध सोडियम क्लोराइड होता है, जिसमें अन्य लवण भी नहीं होते हैं और इसके अलावा अन्य रेत या अन्य जीव की, की जो अशुद्धि है वह भी नहीं रह जाती है। इसके अलावा इस नमक में को अन्य उपचारित करने के लिए या इसमें अन्य उपयोगी पदार्थ मिलाने के लिए, जैसे कि आयोडीन की मात्रा मिलाने के मिलाई जाती है, क्योंकि हम जानते हैं आयोडीन की कमी से गाइटर नामक रोग होता है और इसलिए हमारे नमक में आयोडीन की मात्रा होनी चाहिए। तो इसमें आयोडीन की समुचित मात्रा मिलाने के लिए पोटेशियम आयोडेट कंपाउंड मिलाया जाता है, जिससे यह आयोडीन से युक्त हो जाता है और इस तरह से हम जो नमक है, सोडियम क्लोराइड है, उसको तैयार करते हैं। इसके बाद हम देखें कि जो नमक है इसका अधिकांश भाग हमें समुद्र से मिलता है, लेकिन कई जगह पर सोडियम क्लोराइड यानी कि साधारण नमक की खदानें भी पाई जाती हैं, यानी कि इनकी बड़ी-बड़ी चट्टानें होती हैं, उनसे भी हम नमक प्राप्त करते हैं। ऐसा समझा जाता है कि काफ़ी समय पहले ये समुद्र का ही कोई एक हिस्सा सूख कर इन चट्टानों या इन खदानों का निर्माण हुआ होगा और इनसे भी हम खनिज लवण के रूप में सोडियम क्लोराइड को प्राप्त करते हैं। अब हम देखते हैं नमक की विशेषता। आप बहुत अच्छे से नमक के महत्व को जानते हैं। यह हमारे भोजन का अभिन्न अंग है। इसके अलावा यह हमारे शरीर की जैविक प्रक्रियाओं को समुचित ढंग से चलाने के लिए भी आवश्यक है। शारीरिक संतुलन को बनाए रखने के लिए हमारे शरीर में सोडियम पोटेशियम की मात्रा होनी चाहिए और जितनी भी चयापचयी क्रियाएं हैं उनको संतुलित रूप से चलने के लिए हमें शरीर में या जैविक प्रक्रियाओं के संचालन के लिए हमें नमक की आवश्यकता होती है। हमारे शरीर में पर्याप्त मात्रा में नमक होना चाहिए। नमक का सेवन भी हमें पर्याप्त मात्रा या समुचित मात्रा या नियंत्रित मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि बहुत अधिक नमक की मात्रा शरीर में होने से हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत हो सकती है, या फिर बहुत ही कम नमक लेने से हमारे शरीर में लो ब्लड प्रेशर, निम्न रक्तदाब जैसी समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए हमारे शरीर में नमक की एक समुचित मात्रा होनी चाहिए। इसलिए हम जब भोज्य पदार्थ या जो भी भोजन या खाद्य पदार्थ लेते हैं उसमें हमें ध्यान देना चाहिए कि नमक की मात्रा बैलेंस या समुचित होनी चाहिए। प्रायः देखा जाता है कि बच्चे बहुत अधिक डिब्बा बंद सामग्री या जो चिप्स जैसी सामग्री का उपयोग करते हैं, इनमें बहुत अधिक नमक की मात्रा होती है और इसलिए इसके अधिक सेवन से हमें हानि भी हो सकती है। इसलिए इन पदार्थों का कम उपयोग करना चाहिए।
इसके बाद हम देखते हैं नमक का उपयोग। तो नमक का उपयोग भोजन में तो होता ही है, इसके अलावा नमक एक बहुत अच्छा परिरक्षक है। इसमें जो रोगाणुओं को नष्ट करने या रोगाणु को दूर करने की का गुण पाया जाता है। यही वजह है कि खाद्य पदार्थों को लंबे समय तक परिरक्षित करने के लिए हम नमक का उपयोग करते हैं। आपने देखा कि जो भी हम घर में अचार बनाते हैं उसमें नमक की मात्रा अधिक मात्रा में डाली जाती है और इसी तरह से सॉस या चटनी जो होती है उसमें नमक की मात्रा अधिक रखी जाती है, क्योंकि नमक की उपस्थिति से इसमें रोगाणु या फफूंद जैसी चीज़ें उत्पन्न नहीं हो पाती हैं और हमारा खाद्य पदार्थ सुरक्षित रहता है। इसके अलावा बहुत सारे अन्य उपयोगी यौगिकों का निर्माण करने के लिए, जैसे कि कास्टिक सोडा, सोडियम हाइड्रोक्साइड, या फिर खाने का सोडा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, कपड़े धोने का सोडा या धावन सोडा, सोडियम कार्बोनेट, या फिर ब्लीचिंग पाउडर, इन सभी के निर्माण के लिए एक रॉ मटेरियल या कच्चे पदार्थ के रूप में सोडियम क्लोराइड का उपयोग होता है। तो यह उपयोग, इसका महत्व इसी से हम लगा सकते हैं कि इतने अन्य उपयोगी पदार्थों के निर्माण के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा आपने देखा होगा जीवन रक्षक घोल, ORS solution, oral rehydration solution बनाने के लिए भी हम नमक का उपयोग करते हैं। ऐसी स्थिति में जब हमारे शरीर में पानी या नमक की काफ़ी कमी हो जाती है और हमारे शरीर में जो बैलेंस है वह बिगड़ जाता है, उस स्थिति में पुनः जल की मात्रा और सोडियम पोटेशियम लवण की मात्रा को पर्याप्त मात्रा में पुनः वापस पाने के लिए हम ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन का उपयोग करते हैं। घर में भी आपने देखा होगा कि जब हम ऐसी अवस्था होती है तो तुरंत हम ORS घोल बनाकर, जिसमें हम एक ग्लास पानी में एक चम्मच शक्कर और एक चुटकी भर नमक डालकर सॉल्यूशन बनाते हैं और तुरंत जो भी कैजुअलिटी या आहत व्यक्ति होता है उसको पिलाते हैं और इस प्राथमिक उपचार से हम उस व्यक्ति की जीवन रक्षा कर पाते हैं। तो इस तरह हम देखें कि साधारण नमक जो है वह केवल भोजन का अभिन्न अंग नहीं है, यह और भी बहुत सारे पदार्थों के निर्माण के लिए आवश्यक पदार्थ है। चलिए इसी तरह से अब एक दूसरे और महत्वपूर्ण कंपाउंड के विषय में जानते हैं और वह है खाने का सोडा। खाने के सोडे का इस्तेमाल आपने अपने घर में किया ही होगा। जब भी हम पकौड़े, ढोकले, खमण या फिर केक बनाते हैं तो उस समय हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि खाने के सोडे का उपयोग करते हैं।
इसका सूत्र होता है NaHCO3, यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसे हम सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का उपयोग पदार्थ को जल्दी, खाद्य पदार्थ को जल्दी पकाने के लिए, भोजन को जल्दी पकाने के लिए भी किया जाता है और साथ ही साथ इसे नरम और स्पंजी बनाने के लिए भी किया जाता है। खाने का सोडा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को बनाने के लिए, जैसे कि हमने अभी देखा, इसमें हम सोडियम क्लोराइड यानी कि साधारण नमक का उपयोग करते हैं। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट खाने का सोडा बनाना की जो विधि है वह है साल्वे अमोनिया विधि। वास्तव में जो साल्वे अमोनिया विधि है इसका उपयोग हम धावन सोडा बनाने के लिए करते हैं। और जब हम धावन सोडा बनाते हैं, कपड़ा धोने का सोडा बनाते हैं, उसके बीच एक बाई प्रोडक्ट के रूप में ही हमें खाने का सोडा प्राप्त हो जाता है। और इस जो साल्वे अमोनिया विधि होती है उसमें हम साधारण नमक का जलीय विलयन लेते हैं, साथ ही साथ इसमें हम अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सोडियम क्लोराइड, साधारण नमक, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और अमोनिया, इन सब की आपस में जब क्रिया होती है तो हमें एक लवण प्राप्त होता है अमोनियम क्लोराइड, और साथ ही साथ दूसरा लवण मिलता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। यह जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है यही खाने का सोडा है, जो कि हमें साल्वे अमोनिया विधि के द्वारा प्राप्त होता है। अब इसकी प्रकृति, जब हमने अम्ल क्षारक और लवण वाला अध्याय देखा था तो उस समय हमने सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के पीएच मान को भी निकाला था और हमने जाना था कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की प्रकृति क्षारीय होती है। और इसीलिए जब आपने देखा होगा कि घर में जब हमें कोई एसिडिटी हो जाती है, अम्लता शरीर में हो जाती है, उस स्थिति में हम थोड़े से खाने के सोडे को पानी में मिलाकर पी सकते हैं। और क्योंकि यह क्षारीय प्रकृति का होता है और इसीलिए यह हमारे शरीर की अम्लता को दूर करने में सहायता करता है और इस तरह से एंटासिड या प्रति अम्ल के रूप में इसका उपयोग हम कर पाते हैं। इसके अलावा ये जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है इसका उपयोग हम पदार्थ को स्पंजी या नरम बनाने के लिए करते हैं, क्योंकि जब हम यहाँ पर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग करते हैं तो जब पदार्थ में या जो भी हमारा खाद्य पदार्थ होता है उसमें डालते हैं और जैसे ही जब हम उसको, उस विलयन को या उस पदार्थ को हम आग में रखते हैं तो जो सो, उसमें उपस्थित सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि खाने का सोडा होता है वह टूट जाता है गर्म करने से और यह परिवर्तित हो जाता है सोडियम कार्बोनेट में और साथ ही साथ यहाँ पर जल बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है। और यह जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है यही हमारे खाद्य पदार्थों को स्पंजी बनाने का कार्य करती है। अब यहाँ पर हमने देखा कि जब हम खाने का सोडे का इस्तेमाल खाद्य पदार्थ के लिए करते हैं, उस स्थिति में जब यह गर्म होता है तो सोडियम कार्बोनेट बनाता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। कार्बन डाइऑक्साइड तो पदार्थ को फुलाने या स्पंजी बनाने का कार्य करती है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर एक क्षारीय पदार्थ और बन रहा है सोडियम कार्बोनेट, जिसका जो स्वभाव है वह क्षारीय है और जो हमारे जो भोज्य पदार्थ है उसको थोड़ा सा कड़वा कर सकता है। और इसीलिए जब भी हम खमण या स्पंजी चीज बनाते हैं या केक जैसी चीज बनाते हैं, उस समय जब हम खाने का सोडे का इस्तेमाल करें तो वहाँ पर कुछ खट्टा पदार्थ भी हमें इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि दही या नींबू जैसी चीज़ें या विनेगर का इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि यहाँ पर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट खाने के सोडे के टूटने के फलस्वरूप बना जो सोडियम कार्बोनेट है उसके कसैले जो प्रकृति है उसको दूर किया जा सके। अब आइए अब हम जानते हैं खाने के सोडे का उपयोग। खाने के सोडा का उपयोग एक बहुत बड़ा उपयोग है बेकिंग पाउडर बनाने में। अब बेकिंग पाउडर क्या होता है? प्राय हमने देखा है कि केक बनाते समय हम खाने के सोडे का इस्तेमाल भी करते हैं और साथ में बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल भी करते हैं। बेकिंग पाउडर वास्तव में खाने के सोडा और एक अम्ल जो कार्बनिक अम्ल है जिसे हम कहते हैं टार्टरिक अम्ल, इन दोनों का मिश्रण होता है। जैसे कि मैंने पहले बताया, यदि हम खाद्य पदार्थ को स्पंजी बनाने के लिए केवल खाने के सोडे का इस्तेमाल करेंगे तो उस समय हमें किसी खट्टे पदार्थ का उपयोग करना पड़ता है ताकि बनने वाले सोडियम कार्बोनेट का जो कसैलापन है उसे दूर किया जा सके। लेकिन यदि हम केवल बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बेकिंग पाउडर में चूंकि खाने का सोडा, बेकिंग सोडा और साथ में टार्टरिक अम्ल दोनों साथ-साथ उपस्थित होते हैं और इनकी क्रिया के फलस्वरूप एक लवण बनता है जो सोडियम टार्टरेट होता है और साथ ही साथ जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है।
तो इस तरह से यहाँ पर चूँकि क्षारीय पदार्थ नहीं बन रहा है सीधे, क्योंकि यहाँ पर अम्ल उपस्थित था और इसकी वजह से सीधे लवण बन जाता है सोडियम टार्टरेट, और इसकी वजह से पदार्थ कसैला नहीं हो पाता। इसीलिए जब हम बेकिंग पाउडर का उपयोग करते हैं तो हम सीधे इसे पदार्थ में डाल सकते हैं, वहाँ पर हमें किसी खट्टे पदार्थ के की उपस्थिति की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर दोनों चीजें अंतर हैं। बेकिंग सोडा का मतलब है केवल सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि खाने का सोडा, लेकिन जब हम बेकिंग पाउडर कहते हैं तो वहाँ पर दो चीज़ों का मिश्रण होता है, बेकिंग सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और टार्टरिक अम्ल। तो इस तरह से दोनों में अंतर होता है। इसके अलावा हम देखें कि जो बेकिंग सोडा का उपयोग जैसे कि मैंने बताया एंटासिड के रूप में, प्रति अम्ल के रूप में कर सकते हैं, क्योंकि यह क्षारीय प्रकृति का होता है और माइल्ड क्षार है, इसलिए हम आसानी से पानी में घोलकर इसे ले सकते हैं और अपने शरीर की अम्लता को दूर कर सकते हैं। इसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है खाने के सोडे यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का, और यह है अग्निशमन यंत्रों में। आजकल बहुत अलग-अलग प्रकार के अग्निशमन यंत्र उपयोग में लाए जाते हैं, लेकिन जो सोडा अम्ल अग्निशमन यंत्र होता है जिसमें कि हम सोडा के रूप में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि खाने के सोडा का इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पर अम्ल होता है सल्फ्यूरिक अम्ल। ये एक सिलेंडर में भरा हुआ होता है पाउडर, और उसके अंदर जो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है वो एक कांच की बॉटल या कांच की जार में अंदर उपस्थित होता है। और जब इस सोडा अम्ल अग्निशमन यंत्र का उपयोग करना पड़ता है तो हमें उसे काफ़ी प्रेशर के साथ पटकना पड़ता है, जिससे जो अंदर सिलेंडर में सल्फ्यूरिक अम्ल भरा होता है वह उसकी वो जो सिलेंडर टूट जाता है और दोनों के बीच क्रिया होती है, और क्रिया होने के फलस्वरूप हम जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और यह कार्बन डाइऑक्साइड अग्नि को बुझाने का कार्य करती है। तो इस तरह से सोडा अम्ल अग्निशमन यंत्र में भी हम खाने के सोडा का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि खाने का सोडा ये कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का भी हमारे जीवन में काफ़ी, दैनिक जीवन में काफ़ी महत्व है।